दोस्तों मोस्ट ऑफ the time हम किसी भी सेक्शन के बैकग्राउंड को अट्रैक्टिव बनाने के लिए या तो एक लार्ज इमेज यूज करते हैं, या फिर एक इमेज स्लाइडर यूज करते हैं, या फिर हम स्टैटिक ग्रेडियंट कलर यूज करते हैं जैसे इस एग्जांपल में है, या फिर हम एक वीडियो बैकग्राउंड यूज करते हैं सेक्शन को अट्रैक्टिव बनाने के लिए। लेकिन इसके अलावा हम सेक्शन की बैकग्राउंड को अट्रैक्टिव बनाने के लिए एक मॉडर्न डिजाइन हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं और वो है एनिमेटेड ग्रेडियंट। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो सेक्शन है इसमें एनिमेटेड ग्रेडियंट कलर यूज किया गया है। ये ब्लू और पर्पल आप देख सकते हैं यहाँ पर एनिमेटेड हो रहा है। और इसके सबसे बड़ा फायदा ये है, अगर आप एनिमेटेड ग्रेडियंट यूज करते हैं अपने सेक्शन को अट्रैक्टिव बनाने के लिए तो इसमें पेज के जो लोडिंग टाइम है उसके ऊपर इतना इफेक्ट नहीं पड़ता है compare to a large image, a slider और ए वीडियो बैकग्राउंड। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे कि Elementor से बना हुआ किसी भी सेक्शन के बैकग्राउंड में हम कैसे एनिमेटेड ग्रेडियंट कलर यूज कर सकते हैं। और ये इफेक्ट हम सिर्फ सेक्शन के बैकग्राउंड में डाल सकते हैं, ये नहीं, हम चाहे तो इसको हम कॉलम के बैकग्राउंड में भी डाल सकते हैं और हमारे कॉलम के अंदर जो एलिमेंट है उसको हम अट्रैक्टिव बना सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक कॉन्टैक्ट फॉर्म है और इसके बैकग्राउंड में आप देख सकते हैं जो ग्रेडियंट कलर है वो एनिमेट कर रहा है। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कैसे हम फ्री एड ऑन की मदद से ये जो अट्रैक्टिव डिजाइन है इसको हम अचीव कर सकते हैं। और वीडियो की एंड में मैं आपको एक फ्री रिसोर्स बताने वाला हूं जहां से आप ग्रेडियंट कलर का जो कॉन्सेप्ट है उसका एग्जाम्पल है वो आप देख सकते हैं और उसका कलर कोड आप कॉपी कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रियो आपको स्वागत करता हूं केयर ऑफ Web के एक नए वीडियो में। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप हमारे Elementor फ्री सीरीज के और प्रो सीरीज के पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप जरूर जाके वो वीडियो देख लीजिए। दोस्तों अभी मैं वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में आ गया हूं और एनिमेटेड ग्रेडियंट कलर को यूज करने के लिए हम एक फ्री प्लगइन इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पर मैं प्लगइन पर जाता हूं और यहाँ पर करता हूं ऐड न्यू। अभी यहाँ पर सर्च करेंगे Elementor Addon Elements. Okay, तो सर्च रिजल्ट में जो पहला प्लगइन हमको मिलेगा हम वो इंस्टॉल करेंगे। ये है Elementor Addon Elements. इसको डेवलप किए है डब्ल्यू पी वाइब्स ने। आज के तारीख में इसका एक लाख से ज्यादा एक्टिव इंस्टॉलेशन है। ये हमारे वर्डप्रेस के वर्जन के साथ कॉम्पेटेबल है और इसको लास्ट अपडेट किया गया है दो महीने पहले। तो हम जल्दी से इस प्लगइन को इंस्टॉल कर लेते हैं। अभी हम इसको करेंगे एक्टिवेट और एक्टिवेट होने के बाद आपके पास कुछ इस तरह के एक ऑप्शन आएगा, तो आप इसको स्किप कर सकते हैं और अभी आपके सामने ये स्क्रीन अपीयर हो जाएगा। इसमें ये एड ऑन का जो विजिट है उसका ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया गया है। अगर आपको लगता है कि ये जो सारे एलिमेंट्स है ये आपको नहीं चाहिए, सिर्फ आपको वो जो बैकग्राउंड जो एनिमेटेड ग्रेडियंट है वो आपको चाहिए, तो आप इसको ऑफ कर सकते हैं। सिर्फ एनिमेटेड जो ग्रेडियंट है उसको ही मैं रखता हूँ और अदर्स जो ऑप्शन है इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। प्रीवियस वीडियो में मैं इसी प्लगइन की मदद से कैसे हम Content Switcher को यूज कर सकते हैं, उसको डिजाइन कर सकते हैं, उसके बारे में बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप चाहे तो वो वीडियो देख सकते हैं। तो फिलहाल मैं इसको कर लेता हूँ सेव चेंजेस। अभी मैं एक ब्लैंक पेज में आ गया हूँ और एनिमेटेड ग्रेडियंट को यूज करने के लिए हमको चाहिए होगा एक सेक्शन और एक डिजाइन। तो मैं जल्दी से एक डिजाइन यहाँ पर क्रिएट कर लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, तो यहाँ पर मैं एक डिजाइन क्रिएट कर लिया हूँ और अभी इस सेक्शन के बैकग्राउंड में जो ग्रे कलर है इसमें हम एनिमेटेड ग्रेडियंट कलर डालेंगे। तो इसके लिए हम इस सेक्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम जाएंगे स्टाइल पर, और स्टाइल में आप देखेंगे कि यहाँ पर आपके पास एक ऑप्शन अपीयर हो जाएगा, वो है एनिमेटेड ग्रेडियंट बैकग्राउंड, और यहाँ पर ई ए ई मतलब Elementor Add-ons Elements का ये ऑप्शन है। तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक स्विच अपीयर हो जाएगा, इसको हम करेंगे ऑन। तो देखिए यहाँ पर बाय डिफॉल्ट यहाँ पर थ्री कलर्स का एक ग्रेडियंट यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर ये जो कलर ऑप्शन है, अगर आप इसके बीच में क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पर ऐड कलर का एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा कुछ इस तरह का। और यहाँ पर सबसे बढ़िया बात यह है कि ये जो Elementor का ग्लोबल कलर है, आप उस ग्लोबल कलर को भी आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। और इसके अलावा ये जो थ्री कलर्स है, आप चाहे तो इसके किसी भी कलर को आप यहाँ से क्रॉस कर सकते हैं, इसको ऑफ कर सकते हैं, या फिर मल्टीपल कलर आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर ये जो कलर है इसको मैं कर देता हूँ रेड, ओके, और इसमें ये जो कलर है इसको मैं कर देता हूँ येलो। तो देखिए यहाँ पर फोर कलर का ग्रेडियंट क्रिएट हो जाएगा। एक स्काई कलर है, इसमें एक पर्पल कलर है, ये पर्पल कलर, और इसके नीचे है यहाँ पर रेड कलर, तो इसमें पर्पल के बाद वो रेड आएगा और उसके बाद ये येलो हो जाएगा। देखिए यहाँ पर येलो भी हो रहा है। तो ऐसे आप ग्रेडियंट के लिए मल्टीपल कलर आसानी से यूज कर सकते हैं। और इसके ऊपर एक हैंडल है जहां से आप ये जो ग्रेडियंट का जो एंगल है वो आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर माइनस फोर्टी फाइव डिफॉल्ट है, अगर आप चाहें तो इसको एडजस्ट करके अपने हिसाब से ये जो ग्रेडियंट का एंगल है वो आप चेंज कर सकते हैं। ओके, तो ये तो गया सेक्शन का बैकग्राउंड। अभी हम जल्दी से देख लेते हैं कि ये जो कॉलम है इसके बैकग्राउंड में हम कैसे ग्रेडियंट डाल सकते हैं। सेम प्रोसेस है। तो पहले मैं इसको ऑफ कर देता हूं और ये जो कॉलम है इस कॉलम में थोड़ा सा हम पैडिंग ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर 50 ओवरऑल पैडिंग कर लेता हूँ ताकि ये अच्छे से दिखाई दे। अभी मैं कॉलम के ऊपर क्लिक करूंगा, फिर जाऊंगा स्टाइल पर और यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर भी आपको वो ऑप्शन मिल जाएगा। अगर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और ये जो स्विच है इसको हम अगर ऑन कर देंगे तो इसमें भी वो ग्रेडियंट जो कलर है वो यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। ओके, तो आपने देखा कि कितना आसान है किसी भी सेक्शन के बैकग्राउंड में या फिर कॉलम के बैकग्राउंड में एनिमेटेड ग्रेडियंट कलर को यूज करना। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ एक फ्री Resource के बारे में, जहां से आप ग्रेडियंट कलर का एग्जाम्पल देख सकते हो और वहां से आप उसका जो कलर कोड है वो आसानी से पिक कर सकते हो। तो दोस्तों आपको आना है U I gradients com, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप अगर इस साइट में आएंगे और ये लेफ्ट साइड में जो हैमबर्गर आइकॉन है, अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे ग्रेडियंट का एग्जाम्पल है। अगर आपको लगता है कि आपको ये जो ग्रेडियंट है या फिर ये जो ग्रेडियंट है ये आपको अच्छा लग रहा है तो आप इस ग्रेडियंट के ऊपर क्लिक कीजिए। ये ग्रेडियंट यहाँ पर ऐसे दिखाई देगा और ऊपर में आपको ये जो कलर कोड है ये आपको मिल जाएगा। तो आप अगर ये इस कलर पर क्लिक करेंगे, यहाँ से ऐसे क्लिक करेंगे तो ये जो कलर है ये कॉपी हो जाएगा। फिर आपको ये जो Animated background का जो सेक्शन है यहाँ पर आना है और यहाँ पर आप ये जो कलर है इसको आप चेंज कर लीजिए, यहाँ पर क्लिक कीजिए और नीचे ये जो कलर कोड आपको यहाँ पर दिख रहा है यहाँ पर सिंपली इसको पेस्ट कर दीजिए। तो वो कलर यहाँ पर कॉपी हो गया। ओके, और अभी हम जो दूसरे कलर है यहाँ पर इसको भी हम यहाँ से कॉपी करेंगे और फिर हम यहाँ पर इस, इस कलर के ऊपर क्लिक करेंगे और नीचे ये जो सेक्शन है यहाँ पर इसको रिप्लेस कर देंगे, पेस्ट कर देंगे। तो देखिए वो जो ग्रेडियंट कलर था, यहाँ पर जो ग्रेडियंट कलर है अभी वो यहाँ पर ऐसे रिफ्लेक्ट करेगा। यहाँ पर आपको टू कलर्स के ग्रेडियंट देखने को मिलेगा, दो से ज्यादा भी कलर का ग्रेडियंट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो आप आसानी से एक ग्रेडियंट का कॉन्सेप्ट यहाँ पर आप ले सकते हो कि ये ग्रेडियंट आपके डिजाइन में कैसे लगेगा। और यहाँ पर आपको कुछ कलर स्विचेस भी दिया हुआ है। अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो येलो बेस्ड जो ग्रेडियंट कलर है वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो किसी भी कलर पर आप क्लिक करेंगे तो उस कलर के साथ जो ग्रेडियंट है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो ये साइट मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और फाइनली मैं आपको एक टिप्स देना चाहता हूँ, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, आप इसके साथ एग्री भी कर सकते हो या फिर डिसएग्री भी कर सकते हो। मेरा मानना यह है कि ये जो एनिमेटेड ग्रेडियंट कलर है इसको आप एक ही पेज में मल्टीपल टाइम यूज ना करें तो ही अच्छा है, क्योंकि अगर आप ये मल्टीपल टाइम यूज करेंगे तो इसका जो अट्रैक्टिवनेस है वो कम हो जाएगा और एक मोनोटोनी क्रिएट हो सकता है। बाकी आपके डिजाइन के ऊपर है, आपकी क्रिएटिविटी के ऊपर है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो इसको लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि Elementor के ऊपर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और अगर आपके मन में इस वीडियो को लेकर कोई भी सवाल है तो कमेंट्स में जाके मुझसे पूछिए, मैं उसका जरूर उत्तर दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।